आज हम ग्राइंडिंग और various elements of grinding wheel के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो हम जानते हैं कि ग्राइंडिंग प्रक्रम क्या होता है। ग्राइंडिंग प्रक्रम एक मेटल रिमूवल प्रोसेस है, जिस प्रकार से अन्य मशीनिंग प्रक्रम होते हैं जिनके द्वारा मेटल है, उस मेटल को कार्यखंड पर से उतारा जाता है। इसी प्रकार ग्राइंडिंग प्रक्रम है, ये भी एक मेटल रिमूवल प्रोसेस है, जिसमें मटेरियल है वो एक घूमते हुए पहिए के एब्रेजिव एक्शन के द्वारा, एक घूमते हुए पहिए के एब्रेजिव एक्शन के द्वारा सरफेस के ऊपर से उतारा जाता है, ताकि हम रिक्वायर्ड शेप और साइज है वो प्राप्त कर सकें। अर्थात इसमें जो कटर होता है वो एक रिवॉल्विंग व्हील होता है और उस रिवॉल्विंग व्हील को घुमाकर हम कार्यखंड है उस कार्यखंड के ऊपर से मशीनिंग प्रक्रम के द्वारा मटेरियल है वो उतारते हैं, ताकि हमें रिक्वायर्ड शेप और साइज़ का कार्यखंड प्राप्त हो सके। जब हम इसका चिप्स का माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करते हैं तो हमें वही क्वालिटी मिलती है जो अन्य मशीनिंग प्रक्रम में मिलती है। अर्थात ग्राइंडिंग प्रक्रम है, ये भी एक तरह से आपका मशीनिंग प्रक्रम ही है। अब ग्राइंडिंग प्रक्रम जो है आपका, ये सबसे अधिक वर्सेटाइल प्रक्रम है मशीनिंग प्रक्रम में। जितने भी मशीनिंग प्रक्रम हैं उन मशीनिंग प्रक्रमों में सबसे अधिक वर्सेटाइल प्रक्रम जो है वो ग्राइंडिंग प्रक्रम है। ये ग्राइंडिंग प्रक्रम ऑलमोस्ट सभी कंपोनेंट के ऊपर प्रिसीजन मशीनिंग प्राप्त करने के लिए, परिशुद्ध मशीनिंग प्राप्त, मशीनिंग प्रक्रम प्राप्त करने के लिए, अच्छी परिशुद्धता प्राप्त करने के लिए इसको हम अपनाते हैं। इसके द्वारा जो सरफेस एक्यूरेसी प्राप्त होती है या सरफेस फिनिश प्राप्त होती है वो अन्य किसी भी प्रक्रम के द्वारा प्राप्त नहीं हो सकती है। तो यही इस प्रक्रम की विशेषता है कि इस प्रक्रम के द्वारा जो मशीनिंग सरफेस फिनिश प्राप्त होती है वो अन्य किसी प्रक्रम के द्वारा प्राप्त नहीं की जा सकती। तो ये इस प्रक्रम की विशेषता है। तो ये जो प्रक्रम है ये भी अन्य मशीनिंग प्रक्रम के समान ही है, लेकिन इसमें जो सरफेस फिनिश होती है, सरफेस की फिनिश है वो अन्य मशीनिंग प्रक्रमों से जो प्राप्त होती है सरफेस फिनिश उसकी तुलना में अधिक अच्छी होती है। तो ये तो हुआ आपके ग्राइंडिंग प्रक्रम का इंट्रोडक्शन। अब हम चलते हैं various elements of grinding wheel. तो जैसा कि हमने पहले जाना कि ग्राइंडिंग व्हील में जो मेटल रिमूवल प्रक्रम है, वो एक घूमते हुए ग्राइंडिंग व्हील से प्राप्त किया जाता है। जिस प्रकार लेथ मशीन है, उस लेथ मशीन में सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, उसके द्वारा ग्राइंडिंग आपका मशीनिंग प्रक्रम प्राप्त किया जाता है। इसी प्रकार ग्राइंडिंग में सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की बजाय एक ग्राइंडिंग व्हील होता है और ग्राइंडिंग व्हील में बहुकर्तक धारें होती है, जिनके द्वारा हम ग्राइंडिंग प्रक्रम है वो पूरा करते हैं। तो वो जो व्हील है, ग्राइंडिंग व्हील है, उसके विभिन्न एलिमेंट्स क्या है, भाग कौन कौन से हैं, various elements of a grinding wheel. तो इस बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो आपका ग्राइंडिंग व्हील है, उसमें निम्न एलिमेंट होते हैं। सबसे पहले एब्रेजिव है, फिर ग्रेन है, फिर ग्रेड है, फिर स्ट्रक्चर है और then bond है। तो हम एक एक आइटम को करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं एब्रेजिव। एब्रेजिव क्या होता है? ग्राइंडिंग व्हील का वह पदार्थ है जो कर्तक क्रिया करता है, वह एब्रेजिव कहलाता है। अर्थात जिस प्रकार लेथ मशीन में सिंगल पॉइंट कटिंग टूल पे सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, वो एब्रेजिव, वो एक तरह से कटर होता है। इसी प्रकार इसमें जो कटिंग का कार्य करता है वो एब्रेजिव है। ये छोटे छोटे कणों के रूप में अत्यंत कठोर पदार्थ होते हैं, जिनमें अनेक तीक्ष्ण कोरे तथा नोक होती है। जिस प्रकार सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में, लेथ मशीन के सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में एक ही कर्तकधार होती है, उसके कंपैरिजन में इसमें अनेक तीक्ष्ण कोरे तथा नोक होती है। तो ये आपके छोटे छोटे कणों के रूप में होते हैं और प्रत्येक कण एक कर्तक कोर के रूप में काम करता है। यानी ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील में हजारों एब्रेजिव पार्टिकल से बना हुआ है, तो प्रत्येक एब्रेजिव का कण है वो एक कर्तक धार, कर्तक तीक्ष्ण कर्तक कोर है उसके रूप में कार्य करेगा। अब आपके एब्रेजिव कितने प्रकार के होते हैं?
तो मेन जो ग्राइंडिंग व्हील है, जो जो कर्तक क्रिया करता है, वो एब्रेजिव हो गया। तो ये कितने प्रकार के होंगे? तो एब्रेजिव आपके दो प्रकार के, एक प्राकृतिक होता है, दूसरा कृत्रिम होता है। पहला प्राकृतिक, जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि प्राकृतिक रिसोर्सेज से जो एब्रेजिव प्राप्त होते हैं वो प्राकृतिक एब्रेजिव कहलाते हैं। तो इन एब्रेजिव को हम डायरेक्टली माइन से प्राप्त करते हैं, खाद्यान्नों से। तो नेचुरल एब्रेजिव है, इन नेचुरल एब्रेजिव को हम डायरेक्ट खाद्यान्नों से प्राप्त करते हैं। नेचुरल एब्रेजिव में मुख्य एब्रेजिव हैं वो इस प्रकार हैं: बालू पत्थर यानी सैंडस्टोन, एमरी, कोरंडम, क्वार्ट्स एवं हीरा। तो ये मुख्य प्राकृतिक एब्रेजिव जो कि खाद्यान्नों से डायरेक्टली प्राप्त होते हैं वो प्राकृतिक एब्रेजिव हो गए। अभी के समय में हीरा डायमंड है, इस डायमंड को छोड़ के सभी नेचुरल एब्रेजिव हैं वो एब्सोल्यूट हो चुके हैं, यानी अब इनको प्रयोग में हम नहीं लेते हैं। फिर भी बालू पत्थर है, सैंडस्टोन है, इस सैंडस्टोन को हमें वुड वर्किंग टूल होते हैं, यानी जो कारपेंट्री में जो टूल इस्तेमाल किए जाते हैं, उन कारपेंट्री में इस्तेमाल किए जाने वाले टूल है उनको शार्प करने के लिए इस बालू पत्थर का इस्तेमाल अभी भी हम करते हैं। एमरी और कोरंडम है, इसका उपयोग पहले बहुत किया जाता था, लेकिन अब इसका पहले से इसकी जगह है वो कृत्रिम एब्रेजिव है उन्होंने ले ली है। डायमंड है, ये अभी भी हम इस्तेमाल करते हैं ग्राइंडिंग प्रक्रम में। तो ग्राइंडिंग प्रक्रम है, उस ग्राइंडिंग प्रक्रम में ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील की ड्रेसिंग के लिए अभी भी हम डायमंड का यूज़ करते हैं। और साथ ही साथ हार्ड मटेरियल है, उन हार्ड मटेरियल की ग्राइंडिंग के लिए भी हम डायमंड है उस डायमंड का इस्तेमाल करते हैं। तो कहने का अर्थ है कि डायमंड है, इस डायमंड के अलावा और सभी एब्रेजिव प्राकृतिक एब्रेजिव है वो प्रचलन से बाहर हो चुके हैं। ठीक है, फिर भी बालू पत्थर है, इस बालू पत्थर को अभी भी हमें कारपेंट्री जो टूल होते हैं, वुड वर्किंग टूल होते हैं, उनकी शार्पनिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब हम चलते हैं कृत्रिम एब्रेजिव के ऊपर। वो एब्रेजिव जो कि प्रयोगशालाओं में कंट्रोल कंडीशंस में और हाई टेम्परेचर पे बनाए जाते हैं, इनको कृत्रिम एब्रेजिव कहते हैं। क्योंकि प्राकृतिक एब्रेजिव है ये तो सब प्रचलन से बाहर हो चुके हैं, इसलिए हमें कृत्रिम एब्रेजिव इनकी जगह है वो अब कृत्रिम एब्रेजिव है वो ले चुके हैं। तो कृत्रिम एब्रेजिव है ये कंट्रोल कंडीशन में और बंद इलेक्ट्रिक फर्नेस है उसमें बनाए जाते हैं ताकि हमें इनकी क्रिया के लिए जो आवश्यक टेम्परेचर होता है वो प्राप्त कर सकें और इनमें इम्प्योरिटीज़ है वो नहीं आए। ठीक है, तो बाहरी इम्प्योरिटीज़ है वो शामिल नहीं हो और रिक्वायर्ड टेम्परेचर है वो भी प्राप्त कर सकें, इसलिए इन्हें हम एक बंद इलेक्ट्रिक फर्नेस में कंट्रोल कंडीशंस में बनाते हैं। आर्टिफिशियल एब्रेजिव में मुख्यतः जो एब्रेजिव काम में लिए जाते हैं वो है आपके सिलिकॉन कार्बाइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और आर्टिफिशियल डायमंड, कृत्रिम हीरे। तो ये मुख्य कृत्रिम एब्रेजिव है। तो सबसे पहला आइटम आपका हो गया एब्रेजिव। एब्रेजिव यानी वो पदार्थ जो कि कटिंग के लिए उत्तरदायी है, अर्थात जो कि ग्राइंडिंग व्हील में कटिंग एक्शन है, कर्तन कार्य है, उसको पूरा करता है, वो हो गया एब्रेजिव। अब हम चलते हैं बॉन्ड। तो ये कृत्रिम एब्रेजिव हमने प्रयोगशाला में बना लिए। तो कृत्रिम एब्रेजिव बनाने के बाद में इन एब्रेजिव को, एब्रेजिव्स को आपस में बांध के हमें ग्राइंडिंग व्हील है उसका निर्माण करना होता है। तो इसके लिए हमें बॉन्ड है वो बॉन्ड की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात एब्रेजिव पार्टिकल है उनको आपस में बांध के रखे। ठीक है, तो आपका कंटिन्यूस कटिंग एक्शन है वो प्राप्त करने, कंटिन्यूस कटिंग एक्शन प्राप्त करने के लिए और इफेक्टिव कटिंग एक्शन प्राप्त करने के लिए ये आवश्यक है कि ये एब्रेजिव पार्टिकल है इनको हम आपस में बांध के रखें ताकि ये आपका कर्तक फोर्स जो होता है उसके सापेक्ष मजबूती से बंधे रह सकें और कटिंग एज है उसकी एक सीरीज बना सके, कर्तक कोरें हैं उसकी सीरीज बना सके। इसके लिए आवश्यक है कि इन एब्रेजिव पार्टिकल्स हैं इनको हम आपस में मजबूती से बांध के रख सकें। तो इनको आपस में मजबूती से बांध के रखने के लिए जो पदार्थ यूज़ किए जाते हैं उनको हम बोलते हैं बॉन्ड। अपघर्षक कणों को आपस में बांध कर रखने वाले पदार्थ हैं इनको हम बॉन्ड कहते हैं, ताकि हम इफेक्टिव और कंटिन्यूस कटिंग एक्शन है वो प्राप्त कर सकें। बंधक के रूप में जो मटेरियल यूज किया जाता है वो इस प्रकार से हैं: vitrified bond, silicate bond, oxychloride bond, resinoid bond, shellac bond and rubber bond. तो ये मुख्य बॉन्डिंग मटेरियल बॉन्ड पदार्थ हैं। Vitrified bond, silicate bond, oxychloride bond, resinoid bond, shellac bond और रबर बॉन्ड। तो ये आपके हुए बॉन्ड। तो पहला आपका हो गया एब्रेजिव यानी कर्तक कण, बॉन्ड जो इनको आपस में बाँध के रखें, वो हो गया बॉन्ड। अब हम चलते हैं ग्रेन या ग्रिट। तो ग्रेन या ग्रिट क्या होते हैं? ग्रेन या ग्रिट है, ये अपघर्षी कणों के अप्रोक्सीमेट साइज़ को प्रदर्शित करते हैं। यानी जो ग्राइंडिंग व्हील में जो एब्रेजिव पार्टिकल हमने यूज़ किए हैं, उनकी अप्रोक्सीमेट साइज़ क्या है। अप्रोक्सीमेट साइज़ का मतलब यानी वो जो कण हमने इस्तेमाल किए हैं, वो मोटे हैं या बारीक हैं, ठीक है। यानी अपघर्षी ये ग्रेन या ग्रिट है, या अपघर्षी कणों के अप्रोक्सीमेट साइज़ है, उसको प्रदर्शित करते हैं कि अप्रोक्सीमेट साइज़ क्या है। तो साइज़ के अनुसार ही आपका जो व्हील है, वो या तो स्थूल व्हील होगा या सूक्ष्म व्हील होगा, यानी या तो कोर्सर व्हील होगा या फाइनर व्हील होगा। अब आपका जो ग्राइंडिंग व्हील है, वो सेम साइज़ के पार्टिकल्स का भी हो सकता है और डिफरेंट साइज़ के पार्टिकल्स का भी हो सकता है। यानी ग्राइंडिंग व्हील है, उसमें हो सकता है सारे एब्रेजिव कण हो वो एक ही साइज़ के हों, एक ही साइज़ के हैं। तो इस प्रकार का जो व्हील, इस प्रकार के कणों से जो व्हील बनेगा उसको हम बोलेंगे स्ट्रेट व्हील, अर्थात उसमें एक ही साइज़ के एब्रेजिव पार्टिकल हैं। और अगर उसमें डिफरेंट साइज़ के एब्रेजिव पार्टिकल हैं, यानी अलग अलग साइज़ के एब्रेजिव पार्टिकल के पार्टिकल के कणों से बना हुआ व्हील है, तो उसको हम कंपाउंड व्हील कहेंगे। तो ये आपका ग्रेन या ग्रिट है, ये अपघर्षी कणों के अप्रोक्सीमेट साइज है उसको प्रदर्शित करता है, और इसके द्वारा हमें ये पता चलता है कि आपका जो ग्राइंडिंग व्हील है वो कोर्सर व्हील है, यानी स्थूल व्हील है या फाइन व्हील है, सूक्ष्म व्हील है, ठीक है। और ये डिपेंड करता है आपके अप्रोक्स कणों के साइज पे। इसके अलावा एक ही ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील में सेम साइज़ के कण भी हो सकते हैं, तो सेम साइज़ के कण होंगे तो उसको हम स्ट्रेट व्हील कहेंगे, और अगर डिफरेंट साइज़ के एब्रेजिव कण होंगे तो उसको हम कंपाउंड व्हील कहेंगे। अब इसको डिनोट कैसे करते हैं, ग्रेन या ग्रिट है, इसको डिनोट कैसे करते हैं? तो इसको डिनोट करने के लिए जब हम ये एब्रेजिव पार्टिकल बनाते हैं तो एब्रेजिव पार्टिकल बनाने के बाद में हम इनको विभिन्न छलनियों के थ्रू छानते हैं और छान के विभिन्न साइज के एब्रेजिव पार्टिकल है वो प्राप्त करते हैं। तो आपका ग्रेन या ग्रिट है, ये एक नंबर के द्वारा डिनोट किया जाता है और वो नंबर होता है कि जिस छलनी के थ्रू हमने ये एब्रेजिव पार्टिकल छाने हैं, उसमें एक इंच में तारों की संख्या कितनी है है ना? एक इंच में तारों की संख्या कितनी है। ये देखिए, the great grit और grain size of an abrasive is denoted by a number representing the number of meshes per inch, यानी एक इंच में कितने तार हैं। Number of meshes per inch of the screen, यानी वो छलनी, through which the grains of crushed abrasive are passed for grading, यानी ग्रेडिंग के लिए जिस छलनी छलनी के थ्रू एब्रेजिव पार्टिकल है जिनको छाना गया है, पास किया गया है, उसमें एक इंच में तारों की संख्या कितनी है। अब इसको हम किससे इंगित करते हैं? नंबर से, एक दो तीन चार से। Standard grain size for grinding wheel, ये ग्रिड डेजिग्नेशन कि कैसे डेजिग्नेट करेंगे ग्रिड को हम, तो ग्रिड को डेजिग्नेट कर रखा है हमने कोर्स, मीडियम और फाइन, फाइन और वेरी फाइन से। तो ये आपका है 10 से लगा के 600 तक, यानी कोर्स ग्राइंडिंग व्हील है उसमें जो साइज है एवरेज कोणों की वो है 10, 12, 14, 16, 20, 24। मीडियम में ये है, फिर फाइन में 80, 100, 20 ये है, और वेरी फाइन में 220 से लगा के 600 तक है। अर्थात ये जो व्हील है इसमें जो तारों की संख्या है, जिस जो छलनी है उसमें तारों की संख्या है वो एक इंच में 10 है। 10 है तो इसका मतलब ये मोटे मोटे कण है वो छानेगी। और ये जो जाली है उसमें एक इंच में तारों की संख्या 600 है। तो देखिए इसमें तो केवल 10 ही है एक इंच में तारों की संख्या, एक वर्ग इंच में 10 है और यहाँ एक वर्ग इंच में 600 है। तो जिसमें 10 ही तार होंगे तो वो मोटा मोटा छानेगी और जिसमें 600 तार हैं वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में छानेगी। तो ये ग्रेन या ग्रिट है वो एक नंबर से डिनोट किया जाता है, 1 2 3 4 5 6, और इसमें ये चार आपकी श्रेणियाँ होगी, कोर्स, मीडियम, फाइन और वेरी फाइन। कोर्स में 10 से लगा के 24 तक, 10 12 14 ये स्टैंडर्ड नंबर है जो कि फिक्स किए हुए हैं पहले से, और वेरी फाइन में 220 से लगा के 600 नंबर तक। तो ये ग्रेन या ग्रिट है वो एक नंबर है, उस नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है और ये नंबर आपका इंगित करता है कि जिस छलनी के थ्रू हमने छाना है एब्रेजिव पार्टिकल को, उसमें एक इंच में तारों की संख्या कितनी है।
अब ये जो पहले तीन प्रकार के थे, कोर्स, मीडियम और फाइन, इनको तो हम ग्राइंडिंग वर्क में यूज़ करते हैं, और वेरी फाइन वाले हैं इनको हम बहुत ही बारीक कार्य, बहुत ही प्रिसाइज कार्य जैसे कि होनिंग वर्क और लैपिंग वर्क इसमें इस्तेमाल करते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं ग्रेड की तरफ। किसी भी ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील में उसके बंधक की सामर्थ्य है, उसका द्योतक है, वो ग्रेड है। यानी हमने उसमें कितना बॉन्ड है वो मिला रखा है। अगर ये बॉन्ड मटेरियल है वो हाई है तो वो हार्ड व्हील कहलाएगा, और बॉन्ड मटेरियल कम है तो वो सॉफ्ट व्हील कहलाएगा। हार्ड व्हील है वो सॉफ्ट मटेरियल की ग्राइंडिंग करने के लिए काम में लिया जाता है, और सॉफ्ट व्हील है वो ग्राइंडिंग व्हील की, सॉफ्ट व्हील है वो हार्ड ग्राइंडिंग व्हील है उसकी ग्राइंडिंग करने के लिए काम में लिया जाता है। तो ग्रेड, जो ग्रेड है वो इंडिकेट करता है strength of bond in a wheel, यानी किसी भी ग्राइंडिंग व्हील में उसके बंधक की सामर्थ्य का द्योतक है कि बंधक उसमें कितना है। तो बॉन्ड मटेरियल है वो किसी भी ग्राइंडिंग व्हील की सामर्थ्य को इंगित करता है। ग्रेड है, इस ग्रेड को हम English alphabet A B C D से डिनोट करते हैं। ये आपके different grade of grinding wheel. Soft grinding wheel है तो उसको हम ए से एस तक डिनोट करते हैं। मीडियम ग्राइंडिंग व्हील है उसको आई से पी तक, और हार्ड ग्राइंडिंग व्हील है उसको क्यू से जेड तक। तो ये जो ग्रेड है, इस ग्रेड के द्वारा ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील की स्ट्रेंथ है, उस स्ट्रेंथ को इंगित किया जाता है। अर्थात ग्राइंडिंग व्हील है वो कटिंग फोर्स है, उस कटिंग फोर्स के सापेक्ष कितनी मजबूती से एब्रेसिव पार्टिकल है उनको आपस में बांध के रखता है, ये ग्रेड के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। अब लास्ट में चलते हैं हम स्ट्रक्चर। ये ग्राइंडिंग व्हील के अपघर्षी कणों के बीच के अंतरण अर्थात चक्र के घनत्व को बताता है। अर्थात ग्राइंडिंग व्हील है, उस ग्राइंडिंग व्हील में जो एब्रेसिव पार्टिकल हैं वो पास पास हैं या दूर दूर है, इसको स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर के द्वारा दिखाया जाता है।
अगर किसी ग्राइंडिंग व्हील में हायर प्रोपोर्शन है तो वो ओपन स्ट्रक्चर कहलाएगी, और अगर लोअर लो लो प्रोपोर्शन है तो वो क्लोजर स्ट्रक्चर है वो कहलाएगी। स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को भी हम number one two three four five से इंगित करते हैं। तो दो प्रकार के स्ट्रक्चर हो गए आपके, डेंस स्ट्रक्चर और ओपन स्ट्रक्चर। डेंस स्ट्रक्चर जिसमें एक से लेके आठ तक इसको इंगित करेंगे, और ओपन स्ट्रक्चर है तो इसको हम नौ से लेके पंद्रह तक और उससे ऊपर इंगित करेंगे। ठीक, डेंस है यानी इसमें एब्रेसिव पार्टिकल है वो पास पास है, और ओपन है उसमें एब्रेसिव पार्टिकल दूर दूर है। तो पास पास है इसलिए ये तो एक से लेके आठ तक हो गया, और नौ से लेके पंद्रह तक या उससे ऊपर है तो ये ओपन स्ट्रक्चर हो गई। तो अगर एब्रेसिव पार्टिकल है ग्राइंडिंग व्हील में वो पास पास है तो इसका मतलब डेंस स्ट्रक्चर है, और अगर ग्राइंडिंग व्हील जो आपका एब्रेसिव पार्टिकल है उनमें आपस में दूरी ज़्यादा है तो वो हो गई आपकी ओपन स्ट्रक्चर। तो इस प्रकार से ग्राइंडिंग व्हील के विभिन्न एलिमेंट्स हैं, इन एलिमेंट्स को हमें ये जो पांच आइटम आपके एब्रेसिव, ग्रेन, ग्रेड, स्ट्रक्चर और बॉन्ड, इनके द्वारा प्रदर्शित करते हैं। धन्यवाद।